दुस्तों क्या आप जानते हैं बनारस यानि की कासी ये दुनिया का एकलोता इससा सहर है जहां पर 11 नदियों के 5 संगम है कासी का रिस्ता पियम मोदी के साथ बहुत ही पुराना है इस सहर अपनी संस्कृतिक और सवेता को लेकर के पूरे दुनिया में चर्चित है गवारा नसी को महादेव की नगरी भी गाते हैं धर्म अध्यात्मी और संस्कृतिकी नगरी कासी में गंगा के समानांतर इलाकों का विकास किया जा रहा है कासी के सांसद खुद प्राइमिश्टर मोदी है और देश के प्रदानमंत्री तो मोदी है ऐसे में कासी में विकास होना ये तो निश्चित है पिछले 10 सालों में कासी का स्वरूप बिल्कुल बदल चुका है आज की इस वीडियो में हम आपको कासी में बन रहे हैं दस सबसे सबसे बड़े पोजके बारे में बताने जा रहे हैं कि कैसे रैमिश्टर मोदी अपने खुआ हैं के सबसे बkedति पर काम चल रहा है लेकिन इसके अलावा भी कासी में 10 सबसे बड़े प्रजट पर काम चल रहा है अगर ये पूरी तरह से बंगर के तियार हो जाते हैं तो कासी का रूप और भी बदल जाएगा नमबर बन पर है कासी रेलवे स्टेशन रेडवलब्मेंट प्रजेक्ट जिस तरह से देश के 507 रेलवे स्टेशन का रेडवलब्मेंट किया जारा है ठीक, वैसे ही कासी के रेलवे स्टेशन का भी कायकल पहुचुका है कासी के रेलवे स्टेशन पर आपको एरपोट के जैसे ही modern facility मिलेगी आज के टाइम में जो फेसिलिटी आपको एरपुट में देखने को मिलती है अब वो आपको कासी के रिलिवेस्टेशन में भी देखने को मिलेगी वाइप है लेप, कैमरा, टर्मिनल विल्डिंग, पार्किंग, रेस्टोरेंट, A to Z फेसिलिटी इसके अलाबा रिलिवेस्टे वारा नसी कॉलकाता एक्स्प्रेसमे के बनने के वज़े से, कोलकाता, बिहार, जार्कांड, यहां के सारे लोग असानी से बना रश से जिड़पाएंगे, वारा नसी कॉलकाता को बना रही है जहां पर टेक्स्टाइल के सारे काम एक ही जगह पर होंगे इस वाले टेक्स्टाइल पार्क में ना केबल अमीर लोग बलकि छोटे-मोटे जो भी लोग टेक्स्टाइल के चत्में काम करते हैं वो सब यहां पर अपना प्लांट सेट अप कर सकते हैं इस वाले म 80 में International Cricket Stadium को बनाया जा रहा है, इसका काम स्टार्ट हो चुका है, और 80 का ये वाला International Cricket Stadium बहुती भव होने वाला है, बहुती खास होने वाला है, रिपोट के कोर्डिंग साल 2027 तक ये श्टेडियम बनकर के तयार हो जाएगा, जब ये श्टेडियम बनकर के तयार होगा, तो इसकी दरसक छमता 30,000 लोगों की होगी, इसके लावा आने वाले फुचर में से 40,000 तक एक्षेन किया जा सकेगा, 80 का International Cricket Stadium इसले खास है, क्योंकि जब इस्टेडियम बनकर के तयार हो जाएगा, तो इसका जो सेफ होगा, वो भगवान संकर के अधरचार्ण के जैसा होगा, इस्टेडियम में जहाँ पर से कॉमेंटरी किया जाता है, वो डमरो के सेफ का होगा, इस्टेडियम में जो बले बले लाइट होते हैं, उसको तिरसूल के सेफ में बनाया जाएगा, इस्टेडियम की जो भारी दिवाल होगी उसे भगवान सिप के बिलपतर के डियाल में बनाया जाएगा इसके अलावा भी कासी का इंटरनेशनल इस्टेडियम कासी के धार्मिक और सांस्कृतिक से रिलेटेड है यहाँ पर आपको दादिकाईस की कासी का ये वाला इंटरनेशनल क्रिकेट इस्टेडियम बनने के बाद ये उत्तर परदेश का चोथा क्रिकेट इस्टेडियम होगा कासी का अगला सबसे वाला प्रजेक्ट है वारानसी एरपोर्ट का एक्सपेंशन वारनसी एरपोर्ट को लाल बहादूर सास्त्रिये इंटरनेशनल एरपोर्ट के नाम से जाना जाता है यह स्टेडिया मुतर परदेश के वारनसी जीले के बाबत पूर में मौझूद है यहां पर अभी एर कनेक्टिविटी और कार्गो ओप्रेशन को बलाने के लिए इसका एक्सपेंशन किया जा रहा है इसके एक्सपेंशन के लिए उत्तरपरदेश गवर्मेंट ने 3050 सिकर के एरिये का लेंड इक्सपेंशन किया है जिसके लिए किसानों का जिनका जमीन जाएगा उनको एक हज़ार कोल रुपिया बाटा जाएगा इस वाले expansion plan में नए terminal building को बनाया जाएगा Aero bridge कर निर्वान किया जाएगा runway को 4000-75 मीटर तक extend कर दिया जाएगा जब इसका पूरी तुरह से expansion हो जाएगा तो करीवन 75,000 स्क्वाइब मीटर के इस छेतर में आठ एरो bridge, 72 check-in counter, 14 security counter और 6 biggest claim होंगे जिसकी MPPA समता 6 होगी ये एगंटा में 5000 वेक्ति के suitcase को चेक करेगा वारा नसी का अगला सबसे बड़ा project है वारा नसी गोरकपूर फोरलेन highway गैसी वारा नसी का बहुत ही important project है इस project के अंतरगत National Highway 29 को 60 km तक फोरलेन कर दिया जाएगा वारा नसी गोरकपूर section NH 29 की total लंबाई 208 km है आगे जाकर के इन सब को फोरलेन में तब्दिल कर दिया जाएगा इसके बनने से दोने सोरों के बीच में करेक्टिविटी काफी जादा बढ़ जाएगी यात्रा करना असान हो जाएगा, टाइम बचेगा, पोलिशन कम होगा और इस तरह से छेतर में एकोनोमिक बुष्ट होगा कासी का अगला सबसे वड़ा project है कासी रोपबे project कासी का under construction, aerial cable का ये भारत का पहला public transport रोपबे होने जा रहा है जो कि 3.75 km लंबा है इसमें total 5 station होने वाले हैं जो वारानसी cannot station से start होंगे और इस वाले railway station को गोदो वालिया चौक से जोड़ेंगे ये अभी under construction है report के recording इसे मई 2025 में चालू कर देना है ये रोपबे कासी के station से start होता है वहाँ से फिर विद्या पेट, रथियात्रा और गिरजा अगर होते हुए गोदवालिया चौक में इंटर करता है कासी का अगला सबसे वाला project है कासी water metro इसी साल 22 जन्मरी को प्राइमिस्टर मोदी ने उत्तर परदेश की पहली water metro का ध्वाटन किया था इसका उद्गाटन अयोध्या में किया था लेकिन अब इसको वारण असी कासी में भी चलाए जाएगा अयोध्या में सर्यू नदी, मतुरा में यमना नदी, कासी में गंगा नदी इन सारी नदीयों में सर्धालो water metro के जरिये यात्रा कर पाएंगे इस water metro का निर्मान केरल के कोची सिप्याड में किया जा रहा है तो अब आपको विदेशो देशी river metro भारत में भी देखने को मिलेगी यह अपने आप में गजब का होने वाला है जब यह चलना स्टार्ट हो जाएगा तो यह नदी के माध्यम से ही लोगों को एक जगा से दुसरे जगा पर लेकर के जाएगा इसके लाबा UP government बुलू waterways पर भी वर्क कर रही है गंगा नदी से आप डारेट बंगाल जा सकते हो वारानसी कासी का अगला सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है Six Land Ganga Bridge जी है गाइस गंगा के ऊपर Six Land का ब्रीज बनाय जा रहा है यह बहुत ही खुबसूरत और बहतर कनेक्टी वेला ब्रीज होने वाला है यह ब्रीज वारानसी रिंगरोट के Package 2 का पार्ट है इसे NHAI के द्वारा complete किया जा रहा है ये bridge 1742 मीटर लंबा है इसे बनाने में करीब करीब साड़े 900 कोल रुपया खर्च हो रहा है वरतमान में इसका एक लेंज चालू होने वाला है और जो बागी का काम है वो भी जल्दी कमनेट हो जाएगा उस पर काम चल रहा है पीम मोदी के द्वारा वारनसी रिंग रोड का फेजवन का धगाटन कर भी दिया गया है आईए अब आपको दाते हैं वारनसी कासी के सबसे बड़े सबसे महतकांची बुलेट के बारे में जो कि दिल्ली वारनसी बुलेट ट्रेन है पीम मोदी गुजरात से हैं तो वो गुजरात में बुलेट ट्रेन को चलाने के लिए बुलेट ट्रेन को त्यार कर रहा है तिक वैसे ही पीम मोदी वारनसी से सांसाध है तो जहां से वो जीते हैं वहां के लोगों को बुलेट ट्रेन देने के लिए देली वारानसी बुलेट ट्रेंट कोईड़ डूर का TBR रिपोर्ट त्यार हो चुका है दिल्ली वारानसी बुलेट ट्रेंट ना से इप उत्तर परदेश बलकी पूरे भारत के सबसे बड़े पोज़ेक्ट में से एक है ये पोर्जेक्ट 865 किलोमीटर लंबा है दिल्ली से वरनसी को bullet train से जोड़ दिया जाएगा इस route में total 12 station को बनाया जा रहा है इसकी अनुमानित लागत 1.21 लाग कोल रुपया है इस project में लखनव से आयोधिया वाला भी bullet train सामिल है लखनव से 135 किलिमिटर दूर आयोधिया तक भी bullet train को पहुँचाए जाएगा जब ये वाला bullet train corridor बन करके त्यार हो जाएगा तो दिल्ली से वरनसी जाने में मातर 2 गंटे 37 मिनट का समय लगेगा अभी तो 8-10 गंटे से जादे का समय लग जाता है दिल्ली से वरनसी पहुचने में आने वाले टाइम में दिल्ली वरनसी बुलेट train को वरनसी से पतना, पतना से राची, राची से कॉलकाता तक जोड़ दिया जाएगा अगर आप वरनसी बुलेट train corridor के बारे में detail में जाना चाते हैं तो आप हमें comment कर सकते हैं इसके पहले भी मैंने ये वाला विडियो पर बना दिया है तो गैस ये थे वरनसी कासी के 10 सबसे बले project जो कासी के सूरत को पुरी तरह से बदल के रख देंगे आने वाले time में वैसे आप कासी बनारस के बारे में क्या करना चाहेंगे comment जाओ करें और ऐसे इंटरेस्टिंग project के लिए हमारे challenge से जो जुले है अगर वीडियो पसंद आया तो इसे अपने दोस्तों तक जो से करें मिलते हैं एक नहीं जनकारी के साथ तब तक के लिए जाहिंद